गाइस, आज मैं आपके पास एक पार्ट टाइम bumper hiring लेकर आई हूँ जो 100% रिमोट है, यानी कि आप अपने खुद के फ़ोन से काम कर सकते हो, आपको लैपटॉप की भी ज़रूरत नहीं है। और ये जॉब क्या है, टेली सेल्स जॉब है, यानी कि आपको यहाँ पर कोई सेल्स का काम नहीं करना है। यहाँ पर आपके पास रहेगा प्रॉपर, मतलब आप कॉलिंग करोगे और उसके बेसिस में आपको पैसे मिलेंगे। ये जो आप अमाउंट यहाँ पर देख रहे हो, ये सिर्फ अगर आप चार पाँच घंटे भी काम कर लेते हो तो भी आप यहाँ पर इतना पैसा कमा लोगे। यहाँ पर एक Live Test होता है बहुत ही अमेजिंग, जिसके आप थोड़े ग्लिम्स देख सकते हो। ये एक एक चीज़ मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि आप कैसे इस पर्टिकुलर Live Test को पास करो। ओके, यानी कि अगर आपने ये वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देख ली तो आपका यहाँ पर सिलेक्शन होना हंड्रेड परसेंट श्योर है गाइज, और इतनी बात की गारंटी है आप यहाँ पर काम करोगे। और यहाँ पे देखिए गाइज, यहाँ पर थ्री करोड़ प्लस इनके कस्टमर्स है और रिसेंटली यानी कि लास्ट थ्री मंथ की यहाँ पर जो इनकी अर्निंग है वो है टू करोड़ प्लस। तो सोचो आप कितने बढ़िया यहाँ पर अर्न कर पाओगे। Two thousand plus happy tele sales expert है, यानी कि अगर आप इनमें से एक हो जाते हो तो आप भी मतलब यहाँ पर आपका नेम आएगा। ऑल राइट गाइज, और यहाँ पर एलिजिबिलिटी की अगर बात करूँ तो अगर आप 12th पास कैंडिडेट हो और 18 प्लस हो तो आप सब यहाँ पर एलिजिबल हो। एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत नहीं है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर कोई भी इन्हें नहीं एक्सपीरियंस चाहिए, ज़ीरो यहाँ पर लिखा है। इवन यहाँ पे एक अच्छी चीज़ है कि अगर आपको हिंदी भी आती है तो भी आप बहुत अच्छा यहाँ पर अर्न कर पाओगे। इंग्लिश अगर आपको बेसिक आती है तो भी चलेगा, क्योंकि मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप यहाँ पर टेस्ट दें और कैसा आपका यहाँ पर इंटरव्यू का इंटरफेस रहने वाला है। बहुत ही ईजी है, just be in it and I will guide you through. और यहाँ पर देख लीजिए इनका हायरिंग प्रोसेस क्या है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको मिलेगी। सबसे पहले इनका एक ग्रामर और स्पीच का असेसमेंट होता है, जो मैं आप ही के सामने इसे सॉल्व करके दिखाऊंगी ताकि आप सब यहाँ पर सिलेक्ट हो जाओ। bumper hiring है, so please do not miss it, because ये अपडेट एक ऐसी है जो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है और आप सभी को हेल्प कर सकती है पार्ट टाइम इनकम जनरेट करने में। बेस्ट सूटेबल फॉर हाउस वाइफ या फिर स्टूडेंट्स या फिर रिटायर्ड प्रोफेशनल और anyone. Literally guys, this update can literally help you. Online teaching, अगर आपको यहाँ पर स्टेप टू है आपका ऑनलाइन ट्रेनिंग। ओके, आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग मिलेगी, वो भी बहुत ईजी है। I just let you know that कैसे मिलती है। उसके बाद आपको इंटरव्यू और पर्सनल इंटरव्यूज एंड केवाईसी करना है। एक छोटा सा इंटरव्यू होता है, उसमें एक और दो क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं और वो क्या क्वेश्चन होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। और उसके बाद आप अपना केवाईसी करते हैं और आप अपने बैंक अकाउंट से पैसे निकाल लेते हैं जो भी आप अर्न करते हैं गाइस। ओके, और इवन इनके बहुत सारे एफएक्यू आपके दिमाग में बहुत सारा मतलब क्वेश्चंस होंगे, वो सब हम आगे आगे कवर करेंगे। हाय गाइस, नमस्कार, मैं हूं आपकी करियर कोच दीक्षा शर्मा। एक अमेजिंग अपडेट आपके पास लेकर आई हूं। मैंने आपको इंट्रो दे ही दिया है। आज की अपडेट रहेगी पार्ट टाइम टेलीसेल्स की जॉब, work from home है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से वर्क कर सकते हो।
एलिजिबिलिटी इज सुपर सिंपल कि अगर आप 12th पास कैंडिडेट हो यू आर एलिजिबल, उसके बाद वाले सब एलिजिबल है ही। Retired students and anybody who is seeking a work from home job, जो अपने फ़ोन से काम कर सकता है, हिंदी में अगर आप काम करना चाहते हो तो ये पर्टिकुलर अपडेट सिर्फ आपके लिए है। अगर आप यहाँ पे 4 से 5 घंटे भी इन्वेस्ट कर रहे हो तो भी 22 से पच्चीस हज़ार रुपये आप आराम से पर मंथ कमा लेंगे। अगर आप इसे फुल टाइम करते हो तो आप उस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो। तो आज हम एक एक चीज़ देखने वाले हैं, कैसे इनका Live Test क्लियर करना है, कैसे इनका इंटरव्यू क्लियर करना है, कैसे आपको अपनी सारी डिटेल्स पुट ऑन करनी है, so that you will be selected for for sure. All right guys, guys इस अपडेट के बारे में तो मैं आपको ए टू जेड बताऊंगी ही, लेकिन उससे पहले मैं आपको हमारे चैनल की बिगेस्ट अपडेट के बारे में बताने वाली हूँ। बिगेस्ट न्यूज़ है आप सभी के लिए और एक बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी, यानी कि अगर आप अमेज़न में काम करना चाहते हैं अभी से ही, तो मैं आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी लेकर आई हूँ जिसमें आपका अमेज़न में सिलेक्शन 100% श्योर है। और वो कैसे है, कैसे क्या करना है, वो सब मैं आपको आगे बताऊंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको अपने आप से इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। सो गाइज, आप मुझे सब जानते हैं कि मैं दीक्षा शर्मा हूँ, बहुत टाइम से यूट्यूब रन कर रही हूँ। So I am an M B A in H R and marketing. Okay, मैंने बहुत सारी जॉब्स करी है। उसका बोलूँ तो मैंने अमेज़न में भी वर्क किया है अराउंड फॉर 2 ईयर्स। ओके, तो इसीलिए मुझे अमेज़न की एक एक चीज़ पता है। And coming to my previous experiences, I have worked with hospitality industry as well, और मैंने एज अ मैथ्स इंस्ट्रक्टर भी वर्क किया है, इकोनॉमिक्स इंस्ट्रक्टर भी वर्क किया है। So this is all about my experiences and all those stuffs. और ऐसे छोटे मोटे एक्सपीरियंसेस बहुत है, वो मैं आपको कभी फ्री होके जब हम लाइक सेशन में मिलेंगे तब मैं आपको बताऊंगी कि मेरी क्या जर्नी रही है। ऑल राइट, तो मुझे अमेज़न का इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है कि मैं आपको एक एक चीज़ गाइड करूंगी कि आप कैसे उस पर्टिकुलर कंपनी में जॉब लो। तो मैं खुद एक जॉब रेडी सेशन रन कर रही हूँ जिसमें आपको मैं एक एक चीज़ बताऊंगी कि कैसे आपको अप्लाई करना है। आप मेरे साथ ही एप्लीकेशन भरोगे, उसके बाद आप मेरे साथ ही Live Test की गाइडेंस लोगे, उसके बाद आपका जो इंटरव्यू में क्वेश्चन एंड आंसर्स पूछा जाता है वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। Yes guys, you heard me right, मतलब पूरा का पूरा। अगर आप अमेज़न के स्टेप्स देखोगे तो वो यही है कि सबसे पहले आप असेसमेंट देते हो, एप्लीकेशन भरते हो, उसके बाद आप यहाँ पर इनका इंटरव्यू देते हो, उसके बाद आपका डे 1 हो जाता है। So this is what I was saying. मैं आपके लिए एक जॉब रेडी सेशन लेकर आई हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कितने का होगा, बहुत महंगा होगा, 1000 रुपये, 2000 रुपये। No guys, it is only rupees 19। Yes guys, क्योंकि मुझे यहाँ पर चाहिए कि आप सभी की जो जॉब लगे एक पर्टिकुलर बढ़िया कंपनी में लग जाए, तो इसलिए मैं आपके पास ये एक अमेजिंग अपडेट लेकर आई हूँ जिसमें आपका जो सिलेक्शन है वो ऐसी कंपनी में हो जो आपकी ड्रीम कंपनी है। आप सभी, आप सभी के मैं कमेंट देखती हूँ कि आप अमेज़न में वर्क करना चाहते हैं, अमेज़न में ही वर्क करना है आपको और ये work from home job चाहिए आपको, तो क्यों ना मैं आपकी पूरी इसमें हेल्प करूँ from starting to the end. बहुत ही ज़्यादा इंटरेक्टिव सेशन रहेगा, इवन आपके जितने भी डाउट्स होंगे that will be clear in that particular session.
तो आपको क्या करना है, लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, सिर्फ 19 रुपीज़ का है और बस 19 रुपीज़ में आपको एक प्रॉपर रोड मैप मिल जाएगा। मेरे सामने ही अप्लाई करोगे, जो आप लोग बोलते हो कि हमें कंफर्मेशन ईमेल नहीं आता है, तो वो कैसे नहीं आता है वो हम चेक करेंगे। आप मेरे ही सामने टेस्ट दोगे and you will be getting selected for sure. Okay guys, तो अब क्या करो, लिंक देखो डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, जल्दी से उसे ओपन करो। जैसे ही आप उसे ओपन करोगे, यहाँ पर आपको अपना फिल करना है, अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है एंड जैसे ही आप, आपके पास पेमेंट के ऑप्शन होंगे यूपीआई या बैंक से, यूपीआई से डायरेक्टली पे करो और यहाँ पर अपना एनरोलमेंट ले लो। अब देखो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो एनरोलमेंट है दैट इज 19 रुपीज, ये जो प्राइस है ये सिर्फ उन्हीं के लिए है जो फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स है। उसके बाद ये प्राइस नहीं रहेगा बिकॉज आई वांट मैं मैक्सिमम स्टूडेंट्स की हेल्प कर पाऊँ और वो अमेजॉन में सेलेक्ट हो जाए। तो ये, ये मान लीजिए ये एक तरीके से गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, so do not miss at all because I will be helping you each step, यानी कि first step, second step, third step, हर एक चीज मैं आपको बताने वाली हूँ। Not only this guys, I will help you कि आप कैसे मेरी तरह जॉब ढूंढ सकते हो। देखो यूट्यूब पे तो 2-3 दिन में एक अपडेट आती है ना, लेकिन मेरे पास ना ऐसी हजारों अपडेट डेली की होती है। तो मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे खुद भी अपडेट्स ढूंढ सकते हो और खुद अप्लाई कर सकते हो लिंक्डइन के थ्रू, नौकरी के थ्रू या फिर इंटरनेट करियर पेजेस के थ्रू। एक एक चीज हम कवर करेंगे और आप में आपके मतलब जितने भी डाउट्स हैं ना, जैसे इंटरव्यू से रिलेटेड, वो सब हम क्लियर करने की बिल्कुल कोशिश करेंगे उस पर्टिकुलर सेशन में। सो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, so do not miss it because 100 students जैसे ही हो गए ये बंद हो जाएगा, ये थ्रेशोल्ड बंद है। इतनी कम अमाउंट इसलिए रखिए ताकि आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं, रूरल एरिया, अर्बन एरिया, हर कोई पर्सन को ये अपॉर्चुनिटी मिले और वो यहाँ पर सिलेक्ट हो। So do not miss it. Main motive मेरा यही है कि आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट हो। यहाँ पर आप जब प्रॉपर सेशन लोगे ना, मुझसे मुझसे डाउट पूछोगे एक एक, तब आपको पता चलेगा कि आप कहाँ गलती कर रहे थे, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपके पास ये पर्टिकुलरली सेशन लेकर आई हूँ ताकि आप इस पर्टिकुलर कंपनी में सिलेक्ट हो जाओ उसी दिन ही। ओके, तो जैसे ही आप यहाँ पर पेमेंट कर दोगे, आपके पास थोड़े ही दिन में आपके पर्टिकुलर ईमेल में, जो भी आपने ईमेल सेलेक्ट किया होगा, उसमें सारी डिटेल्स आ जाएगी कि आपका सेशन कब है, उसका लिंक आ जाएगा एंड ईच एंड एवरीथिंग सब कवर्ड रहेगी। सो ऑल राइट गाइज, आपको सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से आप चेकआउट कीजिए and I wish you very all the best for it. So guys, अब हम आज की अपडेट को स्टार्ट करते हैं। सो या गाइज, अब हम यहाँ पर आ चुके हैं। अब आपको क्या करना है, देखिए लिंक मैंने कोई प्रोवाइड नहीं किया, तो आपको क्या करना है, गूगल खोलना है और यहाँ पर S Q U A D S T A C K type करना है, स्क्वाड स्टैक। ओके, जैसे ही आप इसे एंटर करोगे आप इनके इंटरफेस पर आ जाओगे। अब मैंने लिंक इसलिए प्रोवाइड नहीं किया है ताकि मैं आपको बता सकूं ये जो जॉब है कितनी ज़्यादा ऑथेंटिक है। ओके, इसे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप कुछ ऐसे इंटरफेस में आएंगे। फर्स्ट लिंक को हमने क्लियर किया है। सबसे पहले हम कंपनी के बारे में जान लेते हैं, बिकॉज जब तक आप कंपनी के बारे में नहीं जानोगे तो आप बोलोगे कि आपने बैनर में तो angel one लिखा है लेकिन ये पर्टिकुलर कंपनी है क्या। अब मैं आपको दिखाती हूँ मैंने angel one क्यों लिखा है।
फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो ये जो टेलीकॉलिंग सर्विसेज प्रोवाइड करती है कंपनी स्क्वाड स्टैक, राइट, तो ये angel one के लिए भी प्रोवाइड करती है। That's why we took the example of Angel One, क्योंकि अभी पर्टिकुलरली जो कस्टमर सर्विस की जॉब यहाँ पर वैकेंसी चल रही है वो चल रही है angel one कंपनी की। एंड नॉट ओनली दिस, ऐसी बहुत सारी कंपनीज है जिसकी कस्टमर सर्विस स्क्वाड स्टैक अपने क्लाइंट से प्रोवाइड करवाती है, जैसे कि Delhivery, Bajaj finance serve, Kotak Mahindra bank, okay, then यहाँ पर मनी व्यू है, यूरेका फोर्ब्स है, एमिटी यूनिवर्सिटी है, भारत पे है, रेड बस, टाटा डिजिटल। अब आप सोच सकते हैं कि अगर इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज इनके क्लाइंट है तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा जेन्युइन पर्टिकुलर ये कंपनी रहने वाली है। ओके गाइस, तो आप पर्टिकुलरली इसके पूरे इंटरफेस में चेकआउट कर सकते हैं कि ये क्या वर्क करते हैं, क्या नहीं करते हैं। हमें पता है क्या करना है आपको, जैसे हम ये सबसे ऊपर थे ना, आपको सबसे नीचे आ जाना है। ओके, यहाँ पर एक ऑप्शन होगा बिकम अ टेलीकॉलर का, इसको आपको क्लिक करना है, दैट्स ऑल। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे आप कुछ ऐसे इंटरफेस में आ जाएंगे। यहीं पर आपको सब अप्लाई करना है, वो सब कैसे करना है मैं अभी आपको बताऊंगी इसी time. Okay, do not worry. अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमने ये चेक कर लिया था ना कि हाई पेइंग रिमोट है, यानी कि work from home है, टेली सेल्स की जॉब है, आप इसे पार्ट टाइम भी कर सकते हो। और कौन सी कंपनी से है, स्क्वाड स्टैक। ओके, सो ये है। ऑलराइट गाइस, और इनकी एक एप्लीकेशन है जो गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और वो कैसे सब करना है वो सब मैं आपको आगे बताने वाली हूँ, लेकिन सबसे पहले आप कंपनी के बारे में जान लो। तो आपने ये सब देख ही लिया है कि इनके 3 crore plus customer reach out हुए हैं, मतलब इन्होंने लाइक कस्टमर्स की कॉल अटेंड करी है। अभी लास्ट 3 मंथ का डाटा अगर देखा जाए, इन्होंने 2 करोड़ से ज़्यादा पैसे कमा लिए हैं। ओके, और इनके 2000 plus happy sales tele sales expert है। ऑलराइट गाइस, अब देखिए यहाँ पर अगर आपको इनके लाइक जो टेली सेल्स एक्सपर्ट है, अगर आपको इनकी कुछ पढ़ना है, जैसे यहाँ पे देख लीजिए, home is my comfort zone and Squad Stack give me a chance to earn from my comfort zone while being able to take care of my kids and and family. तो ये एक हाउसवाइफ है, ये यहाँ पर एक टेलीकॉलिंग एक्सपर्ट है जैसे कि आप देख रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर ये घर से बैठकर ही पैसे कमा पा रही है। सो देखिए कितनी हेल्प कर रही है पर्टिकुलर कंपनी। तो मैं गाइस पहले ही बता रही हूँ, बहुत अमेजिंग अपडेट है, इसको प्लीज लूज मत करना। ओके, तो ये सारी चीजें आप खुद भी पढ़ सकते हैं गाइज, आपको मैंने बता ही दिया कैसे करना है। अब देखिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि टेली एक्सपर्ट कौन होता है। Okay, someone who has excellent communication skills. Okay, अब देखो अगर आपके इंग्लिश में एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं भी है तब भी चलेगा गाइस, कोई इशू नहीं आने वाला है। Second thing is someone who can improve, improvise and negotiate in dynamic sales situation. Okay, अब भले ये आपकी सेल्स जॉब नहीं है, बट आपको हो सकता है ना कि कोई आपको अनअकैडमी वगैरह इस टाइप की कंपनी मिल जाए जिसमें आपको कोई कोर्सेज वगैरह पिच करने हो। Okay, but the thing is sales के बेसिस पे आपकी सैलरी नहीं काटी जाएगी कि आपने सेल्स नहीं की तो आपको सैलरी नहीं मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है, टारगेट बेसिस नहीं है, ये आपकी एक जॉब है जिसमें आपको पैसे मिलने वाले हैं। ओके, यहाँ पर देखिए someone who can handle objections and queries. फिर उसके बाद है someone who can learn about new businesses and their industries.
ऑलराइट गाइस, आपको समझ आ गया होगा ये सब कुछ। देन यहाँ पे देखिए रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपकी क्या क्या होने वाली है। First of all, explore the products and services of a business partner to get a comprehensive understanding. आपको प्रॉपरली पहले सबसे पहले एक्सप्लोर करना है प्रोडक्ट्स के बारे में ताकि आपको सब कुछ पता चले। Address customer concerns and guide them through their purchase journey. आपको एड्रेस करना है कस्टमर्स को, हेल्प करनी है उनकी ताकि आप उनकी परचेज प्रोसेस में उनकी हेल्प कर पाओ। Second, third thing, build trust and rapport with, um, potential and existing customers. आपको उनसे ट्रस्ट बिल्ड करना है, ओके, मतलब रेपुटेशन बना के रखनी है with the customers. Directly work towards boosting the revenue of our business partners through your telesales efforts. All right, stay updated with the challenges of the opportunity in your industry chosen. Ensure that there is no incident of fraud or mis-selling. कोई भी फ्रॉड और मिस-सेलिंग का मौका नहीं देना है, तभी ट्रस्ट मेंटेन होता है, राइट। तो ये तो रही आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज। अब बात कर लेते हैं कि आपकी क्या-क्या यहाँ पर एलिजिबिलिटी होने वाली है। एलिजिबिलिटी देख लीजिए guys, possess excellent interpersonal skills both written and verbal. Interpersonal skills क्या होते हैं गाइस, कि आप में मतलब एम्पैथी होनी चाहिए, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए, ओके, मतलब आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो ये पर्टिकुलर स्किल्स हम सब में होते हैं गाइस, ओके। अब देखिए यहाँ पर candidate should have minimum diploma और ग्रेजुएट डिग्री। मिनिमम डिप्लोमा यानी कि अगर आप 12th पास हो या फिर ग्रेजुएट हो, आप सब यहाँ पर एलिजिबल हो, ये एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है। उसके बाद आप देख लो 0 to 1 years of sales experience preferably in BPO environment. अगर आपका एक साल का भी एक्सपीरियंस है और जीरो है, मतलब अगर आप फ्रेशर भी हो, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तब भी चलेगा, यहाँ पर इन्होंने साफ लिखा है। उसके बाद देखो fluency in English and Hindi is essential for effective communication in this role. English और हिंदी में आपकी कम्युनिकेशन होनी चाहिए, बेसिक इंग्लिश भी आती है तो भी चलेगा, हिंदी आती है ना तो इनफ है। ऑल राइट गाइस, अब देखिए a working laptop, stable internet connection and a wide accessory such as headphone, keyboard, mouse. इसमें जो आपका काम रहेगा वो लैपटॉप पर नहीं रहेगा, आप इनकी एक एप्लीकेशन है वो मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी कि कैसे आपको वहीं से ही काम करना है, so do not worry with that. Strive to attain 24 hours of weekly talk time and maintain an 85% compliance score monthly. यानी कि आपको 24 hours weekly time देना है, ओके, मतलब 24 hours में मतलब आवर वीकली देना है, यानी कि आप एक लाइक 3-4 घंटे एक दिन में दे सकते हैं और 85% आपको स्कोर रखना है अपना। तो ये तो रही इनकी eligibility, responsibilities and all, okay. तो अब हम देखते हैं इसमें अब हम और क्या-क्या पढ़ सकते हैं। सो वाई स्क्वाड स्टैक और रिमोट टेलीसेल्स जॉब की क्यों चूज किया जाए? First of all it is freedom to work from anywhere you want, कहीं से भी कर सकते हो गाइज, ओके काम। फिक्स्ड एंड बोनस पे आउट और रिमोट मिलता है। आप देखो यहाँ पर बोनस की बात की जाए तो with potential earning ranging from 14,000 to 22,300 plus conversion bonus of over 25,000, यानी कि इस 14,000 और 22,300 के अलावा भी आप यहाँ पर 25,000 रुपीज़ तक के बोनस कमा सकते हो। Have a consistent stream of earning from comfort of your home, okay. And not only this, इसके अलावा भी आपको insurance benefits up to 2 lakh मिलता है। स्पाउस एंड चिल्ड्रन के लिए will be provided after 90 days of the employment. 3 महीने के बाद आपको ये बेनिफिट भी एक्टिवेटेड हो जाएगा।
अब देखिए give your career a boost. अब देखिए टॉप ब्रांड्स है इनके, देखिए अपस्टॉक्स भी है, भारत पे delivery, Tata digital, Bajaj finance for Flipkart, Kotak, Aditya Birla and many more. तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये कंपनी एक के लिए नहीं अनेक कंपनी के लिए वर्क करती है, तभी यहाँ पर bumper hiring आई है guys. So do not miss this opportunity. Learn industry sales skills, even ये आपको लर्निंग भी प्रोवाइड करते हैं e commerce, health care, B S I, like B F S I, edtech company के बारे में। ऑल राइट गाइस, देन यहाँ पे देखिए additional income besides your earning, यानी कि एडिशनल इनकम क्या है, जो बोनस की मैंने आपको बात करी थी वो भी आपको मिलता है। यानी कि अगर आप सेल्स भी पिच नहीं भी कर पा रहे हो तो भी आपको बाईस हज़ार रुपये तो मिल ही रहे हैं। अगर आप सेल्स पिच कर भी रहे हो तो ये अलग से अमाउंट है, यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये तक आप एक मंथ में एक्स्ट्रा कमा सकते हो। अब देखिए take charge of your growth at Squad Stack we believe you can take charge of your professional growth. Alright guys, अब देखो यहाँ पर आपका हाउ टू ज्वाइन क्या है, एक इनका असेसमेंट देना है जो मैं आपको भी बताऊंगी इनके एप्लीकेशन से, ऑनलाइन ट्रेनिंग देनी है वो भी मैं आपको भी बताऊंगी, और फिर आपको इंटरव्यू दे देना है, personal interview and KYC and it's done. अब देखिए सक्सेस स्टोरीज है, आप इनकी ना वीडियो देख सकते हैं, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके बाद आप देखिए कि ये पर्टिकुलर स्क्वाड स्टैक जो कंपनी है वो बेटर क्यों है। तो देखिए ट्रेडिशनल जो एजेंसीज होती है उसमें वर्क फ्रॉम ऑफिस होता है, लेकिन ये वर्क फ्रॉम एनीवेयर है। ओके, रूल्स एंड मैनेजर्स होते हैं, लेकिन यहाँ पर आप इंडिपेंडेंट हो, मेंटरशिप होती है बस, जैसे अगर आपको कोई इशू होता है तो आप पूछ सकते हो। उसके बाद उनका फिक्स शेड्यूल होता है, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, आप नाइन ए एम से नाइन पी एम तक कभी भी काम कर सकते हो, कभी भी आप अपना स्लॉट चूज कर सकते हो। उसके बाद देखिए फिक्स्ड मंथली पे आउट होता है, बट इनका नहीं है। फिक्स्ड मंथली पे आउट तो है, प्लस बोनस भी है, यानी कि along with the base pay out that can range from thirteen K to forty five K, you will also be eligible for conversion based incentives. as I told you कि बोनस मिलेगा ही आपको। ऑल राइट गाइस, तो ये बाकी सारी चीज़ें गाइस आप पढ़ लेना, ठीक है, आपको ये सब कुछ पता चल जाएगा, लाइक ये क्या कंपनी है, कैसे आपको काम करना है, इसके सारे एफ ए क्यू आप पढ़ सकते हो। ओके, अब मैं आपको बता दूँ कि आपको इस पर्टिकुलर कंपनी में कैसे एनरोल करना है, कैसे आपको इस कंपनी में अप्लाई करना है। तो गाइस स्क्वाड स्टैक ना आप गूगल प्ले स्टोर पर टाइप करना है एक बार, आप जैसे ही टाइप करोगे आपके पास आ जाएगी, या फिर आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर आपके पास ये जो कंपनी है ये पर्टिकुलरली आ जाएगी। देखिए यहाँ पर वन मिलियन प्लस इनके डाउनलोड्स है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। आप बस इसे इंस्टॉल पर क्लिक करो।
सो, आप कुछ ऐसे इंटरफेस में आओगे, गेट स्टार्टेड, यहाँ पे थ्री पिक्चर्स आपको दिखेगी, गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पर क्लिक करने के बाद आपको अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है गाइस। फ़ोन नंबर वेरीफाई करने के बाद अपना first name, last name, email address करके कंटिन्यू कर देना। जैसे ही आप उसे कंटिन्यू करेंगे गाइस, तो गाइस आप अपना सब कुछ वेरिफिकेशन करने के बाद आप कुछ ऐसे इंटरफेस में आएंगे जिसमें लिखा है welcome to Squad Stack, please complete the steps below. अब ये पांच स्टेप्स है जिसमें आपको ये पूरी कंप्लीशन करना है, ठीक है। इसमें आपका Live Test वगैरह सब कुछ है। तो सबसे पहले ये जो फर्स्ट स्टेप है इसे हम करेंगे, देन सेकंड करेंगे, थर्ड करेंगे जनरल ग्रामर असेसमेंट आपका, देन आपका स्पीच असेसमेंट, फिर आपका है मोबाइल ऐप ट्रेनिंग, ये सब कुछ हम करेंगे। ओके सो गाइस सबसे पहले आपको फर्स्ट स्टेप ओपन करना है, that is introduction to Square Stack. इसको मैं ओपन कर रही हूँ। इसको जैसे आप ओपन करेंगे आपको जैसे इंटरफेस में आएंगे, यहाँ पे लिखा होगा hello and welcome to Square Stack, watch the video to learn more.
आपको ये वीडियो आप चेकआउट कर सकते हैं, पूरी चेकआउट करना है क्योंकि देखिए आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इस वीडियो को चेक करना। अब इसे नेक्स्ट करते हैं। Hope you will get understanding of what we do at Squad Stack. Next step है हमारे यहाँ पर create your profile, speech assessment, ये सब कुछ होगा। सबमिट आप कर दीजिए। ओके, तो अब हम इसे करें, सबमिशन सक्सेसफुल हो चुका है, इन्होंने हमने इंट्रोडक्शन ले लिया। Okay, we are evaluating your result, यहाँ पर पास ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर create your profile, create your profile में आपको अपनी इन्फॉर्मेशन भरनी है, जैसे आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन क्या क्या है, जैसे जेंडर, ओके, फिर डेट ऑफ बर्थ अपना भरेंगे, देन आपका select all languages you are fluent in, फिर what is your highest qualification, city of the work, मतलब हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में देख लीजिए कि आपके पास 10th पास का भी यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। सो आई थिंक 10th पास वाले लोग भी यहाँ पर कर सकते हैं। सो येस गाइस, अगर आप 10th पास भी है तो भी आप इस जॉब को कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन प्रॉपरली मेंशन है, तो yes you can do it. If there is a option आप कर सकते हैं। जेंडर, डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब कुछ है यहाँ पर। सिटी ऑफ वर्क, जहाँ पे भी आप काम करते हैं, जहाँ पर भी आप रहते हैं, वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। ओके गाइस, सो गाइस अब आपका यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप है व्हाट डिस्क्राइब्स यू बेस्ट, कि आप स्टूडेंट है, फ्रेशर है, होम मेकर है, part time, full time, looking to restart career. जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आपके करियर में गैप भी है, रिटायर्ड प्रोफेशनल है, आप सबके लिए ये ऑप्शन भी है, don't worry for that. Okay, तो जैसे अगर आप स्टूडेंट हैं, हमने यहाँ पर स्टूडेंट ही चूज कर लिया, ठीक है। फिर हमने स्टूडेंट के बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है, ठीक है। यहाँ पर select all languages you are fluent in, ठीक है। फिर यहाँ पर आप हिंदी, इंग्लिश आप किसमें कंफर्टेबल है ये आप मेंशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको जितनी भी लैंग्वेजेस आती है, इवन बंगाली, मराठी, उड़िया, कोई भी आती है ना, वो आप सब मेंशन कर सकते हैं। ओके, मैंने हिंदी, इंग्लिश यहाँ पर मेन लिखा है। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है और आपका सिटी टू वर्क क्या है। ओके, इसे मैं नेक्स्ट कर रही हूँ। देन है आपका यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप हम देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर लास्ट ऑप्शन है how many hours of work can you commit, कि आप कितना कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली गाइज आप सेकंड वाला ऑप्शन ही चूज करना, minimum 4 hours to 6 days a week. जो लोग लाइक ज़्यादा काम नहीं करना चाहते उनके लिए बता रही हूँ कि फर्स्ट ऑप्शन काफ़ी कम हो जाता है और वो उनको लगता नहीं कि आप इतना काम करोगे भी। तो येस, अगर आप कम भी काम कर रहे हो no worries for that, but option यहाँ पे अपने हिसाब से ऐसे चूज कर लेना। जैसे मैं ये 4 आवर्स टू 6 डेज कर रही हूँ। ओके, अब मैं इसे नेक्स्ट कर दूंगी। अब देखो यहाँ पर आ रहा है आई हैव रीड इट और ये करना है सबमिट। सबमिट कर दिया, ये हो रहा है सबमिट। कॉन्ग्रेचुलेशंस ऑन क्रिएटिंग, मतलब हमारी प्रोफाइल भी बन चुकी है। अब हमारा यहाँ पर जो एग्ज़ाम है दैट इज़ जनरल ग्रामर, यानी कि एक तरीके से इंग्लिश का एग्ज़ाम होगा, आई होप सो। तो हम ये वाला काम कर, ये वाला एग्ज़ाम देंगे आप ही के सामने, डोंट वरी फॉर दैट। इसे हम ओपन करते हैं, वो भी पास आ गया है लिखा हुआ। सो हमने इसे ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर कैसे आप देख सकते हो जनरल असेसमेंट है आपका, general grammar assessment, hello currently correct answer 6, मतलब 6 देने हैं हमें 10 में से। ओके, तो इसे हम नेक्स्ट करते हैं। Okay, I dash my lunch at school every day, I eat my lunch at school every day, तो ईट आएगा यहाँ पर, तो हम इसे नेक्स्ट करते हैं। फिर देखिए they dash the game yesterday, they won the game yesterday, तो इसे हम नेक्स्ट करते हैं। फिर यहाँ पे है the baby dash loudly in the crib, the baby Cried loudly in the crib. Okay, तो इसे हम नेक्स्ट करते हैं। फिर the dog dash in the tail happily, the dog wagged its tail happily. तो ये आप अपने हिसाब से कर सकते हैं guys. She dash a new song on the piano. Select all the sentences that are grammatically correct. जो भी इसमें से आपको करेक्ट लग रहा है वो आप चूज करके आगे बढ़ सकते हैं। That grammatically correct, that are grammatically correct, इसमें से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। She is painting a beautiful picture, she painting a beautiful picture, she is paint, she paint a beautiful picture, she is painting a beautiful picture. दो जो भी आपको ठीक लग रहा है वो आप कर दीजिए। देन है आपका select the sentence that is grammatically correct. The bird fly in the sky, the birds flies in the sky, the birds has flew in the sky, the birds flying in the sky, the bird the birds fly in the sky. अब है आपका we run at the park, we have ran at the park, we runs at the park, we running at the park. आपके पास यहाँ पर आ जाएगा। सो गाइस देखो स्कोर सिक्स ही आया है, पास हो गए हैं, यानी कि आपको यही है कि मतलब आपके चार गलत चल सकते हैं, आपको यहाँ पर छः लाने हैं। अब देखो अब यहाँ पर स्पीच असेसमेंट टेस्ट होने वाला है, यानी कि आपके बोलने वाला वॉइस टेस्ट। अब इसको ध्यान से देख लो बिकॉज कई लोग बोलते हैं कि वो सिलेक्ट नहीं होते हैं, तो इस चीज़ को आपको ध्यान से देखना है कि कैसे आपको यहाँ पर सिलेक्ट होना है, कैसे आपको टोन रखनी है, सब कुछ ये ध्यान से देखो। ओके, लेट्स ओपन दिस। अब देखो स्पीच असेसमेंट है आपका। Hello there, welcome to English assessment test. In this test you will be evaluated on your English speaking skills. Important instruction है, the speaking test consist of thirteen questions होने वाले हैं आपके। Each question will have a time limit that will be displayed at the bottom of the screen. You have to record your answer within the mentioned limit. Once you have submitted your recorded answer, click the next. Okay, मतलब आपको रिकॉर्ड करना है फिर नेक्स्ट करना है। ओके, जैसे यहाँ पे आपको ये लिखा भी है कैसे आपको करना है, रिकॉर्ड और फिर नेक्स्ट। इसको आई एग्री करके इसको आपको आगे बढ़ना है। गाइस अब हम यहाँ पर स्टार्ट टेस्ट कर रहे हैं, लेट्स स्टार्ट इट। अब click on the mic and record your response. हमें यहाँ पर बोलना है what's your family name. Family name आपका क्या है? My family name is Sharma, thank you. हो गया ये, बस आप इसे अपलोड ऑडियो कर देंगे। रिस्पॉन्स रिकॉर्ड हो चुका है। अब हम इसे कर रहे हैं next. Click on the mic below to record your response. What's your food, मतलब आपको बस रिकॉर्ड करना है। What's your favourite food? My favourite food is, okay, my favourite food is rajma chawal. हो गया। अब हम इसे नेक्स्ट करेंगे। Pronounce the quote given below, इसको हमें प्रोनाउंस करना है। Okay, you have reason to leave this place but I don't. इसे नेक्स्ट करेंगे। फिर आपको ये भी प्रोनाउंस करना है। Okay guys, I have always had a complicated relationship with my own existence. I believe in love at first sight.
Do any of you have a completely unremarkable friend or maybe a house plant I could go to dinner with on Saturday night? Beauty is fleeting, but a rent controlled apartment overlooking the park is forever. अब हमें ये पूरा टेक्स्ट पढ़ना है। इन्होंने हमें टेक्स्ट गिवन है, तीन चार पैराग्राफ है इसमें। Click the mic to response, मतलब हमें रिकॉर्ड करना है। तो अब मेरी टोन देखना, इसी तरीके से आपको बोलना है। Okay guys. Good afternoon. My name is Maria. I am from Mexico and I really love spicy food. I love eating everything that is spicy. My mother always cooked everything very spicy, and now I also cook a lot of spicy food for myself. My husband and kids do not like spicy food, so I cook different meals for them. I think that food tastes better if there are some spices added to it. It makes eating and cooking more exciting. As far as I know, many people truly enjoy spicy food, like I do, and many are able to tolerate hotter food for than others. I think that's because everyone's bodies are different. The spiciness from different food is based on the individual food's heat index as well as person's individual taste receptors. So one person may be incredibly sensitive, where another finds a Scotch bonnet pepper as a mild as a bell pepper. Cultural influence and basic personal preferences also play a role. People have like and dislike as well as cultural food pathways that introduce them to varying degree of spicy foods for, from a young age. No matter how high or low your tolerance for spicy foods may be, you should pay attention to what your body is telling you when you eat them. Common post-meal discomforts include sweating and heartburn, and people with sensitivities need to be even more careful. So guys, ये डेढ़ मिनट में मैंने रिकॉर्ड कर दिया है, ऐसे ही आपको करना है। ओके, हम इसे कर रहे हैं नेक्स्ट। अब ये सेम टेक्स्ट गाइस आपको बोलना है, ये मैंने टेक्स्ट आपको यहाँ पर देख लीजिए प्रॉपरली जैसे मैंने आपको बोला है ना, ऐसे सेम ये सेकंड टेक्स्ट भी आपको बोलना है। ओके, तो इसे आप जैसे मैं आपको एक दो पैराग्राफ करके दिखा देती हूँ, वो आप कर लेना। Okay. Hi, I'm Arjun and today I want to share my love for Indian street foods. I'm from a small town in India and our street food is something special. The flavors, the spices, it's all incredible. One of my absolute favorite is Pani Puri. It's these little crispy balls filled with a mixture of spicy tamarind water, chickpeas and potatoes. The burst of flavors when you bite into one is just amazing. So guys, अब इसे आप रिकॉर्ड करके नेक्स्ट कर देना। देन देखिए यहाँ पर है what do you usually do.
When you have free time, okay, do you have a lot of free time during the week? तो ये जो क्वेश्चन है कि आप अपने फ्री टाइम में क्या करते हो, तो देखिए गाइस एक चैट जीपीटी प्लेटफॉर्म है, जैसे कि आप अभी देख रहे हो चैट जीपीटी में आप ये सेम क्वेश्चन डाल सकते हो और दो मिनट इस पर बोल सकते हो। जैसे so guys imagine you went on a trip to hill station recently, describe the trip to your friend. तो ये आपको बोलना है how was the trip. Okay guys, आपको ये सब कुछ इंक्लूड करना है, that what is it, how was the trip, speak about the mountain view, how did you enjoy it. Okay, तो ये सब हम करेंगे। So me and my friend recently got into a trip which is of Nainital, and I was very happy. I was with my friends and uh, the mountain view was very amazing. The trip was very nice. The food is very good. So we really enjoyed it and the food was really amazing. We ate momos, the Himalayan momos, that was so tasty at all. So yes guys, if you go to um, like Himalaya or any mountain area, do try the momos as well. Okay, so what emotional did the trip, uh, what emotion did the trip brings to you in this? Uh, like I really feel so much at peace state, like I was so happy there. And the special about the trip, it was that I bought so many clothes from there and so many pictures which I will post on my Instagram profile. So thank you. So ऐसे करके आपको ये करना है। Okay, अब हम इसे करके नेक्स्ट कर देते हैं। अब देखिए, listen the audio and answer the question by speaking on it for more than a minute. अब एक हमें क्वेश्चन पूछा जाएगा, उस पर आंसर देना है, ठीक है।
What can we learn from making new friends? How important is it to have a social life? Why is having good friends important?
Okay, तो इस पर आपको बोलना है इन अ मिनट, मतलब मोर देन अ मिनट तक आपको बोलना है। देखिए, Well, making a new friend is nowadays very difficult, but yes, it is very important because you have to build a social life, because without social life, it's very difficult to remain happy, and your happiness is also important. So yes, we have to build some relationships, we have to have friends. So yes, it is very important, and also it impacts our peace level as well. We are very happy if we are with someone, if we want to share something, we do have the friend. So that's why the friend plays a very important role in our life, and I really want that a friend should be there. So guys, इसी तरीके से आप बोलना, इसे मैं नेक्स्ट कर रही हूँ, नेक्स्ट करेंगे। अब लास्ट क्वेश्चन है, describe an exciting experience in your life, what did the experience take place, where did the experience take place, what happened exactly, explain why the experience was so exciting. So guys, इसमें मैं सोच रही हूँ कि मैं अपना पैराग्लाइडिंग का एक्सपीरियंस बता दूँ, लेकिन आप कोई भी अपना एक्सपीरियंस बता सकते हैं जिसे आप ये चार स्टेप्स में बोलेंगे। Okay, so today I would like to tell you the experience about I had in Nainital, the paragliding. So yes, it was so high and the experience was so scary and very exciting as well, because I was so at the height and it was my first time to do something like this. So the person who was carrying me, the paragliding expert, he was like totally <laughs> uh, calming me around because I was so afraid. So it was a great experience. The place was very amazing. The mountains are very high and I was on in the air. Okay, <laughs> so he did the stunt as well. So this experience I cannot ever uh, forget about this. And uh, this this is what it happened exactly. Even I took some images as well on that. Okay, so my experience was totally exciting and I want that uh, this experience should repeat, because whenever I will go to the mountain I would definitely go for the paragliding now, but this time I won't be afraid, of course. So thank you. So इसे हम करके नेक्स्ट बोलते हैं। अब देखो आपका लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, आई होप सो ये लास्ट है। You have received a offer to work as a taxi driver. Okay, ask question to find out more details about this job opportunity. You should ask about what are your main job responsibilities, salaries and benefits, schedule and working hours, vacation time. इसमें दो मिनट तक आपको बोलना है, ठीक है। आप मतलब आपको ऑफर लेटर मिल गया है तो आपको उनसे पूछना है कि डिटेल्स क्या है। Okay. Hi, my name is Diksha Sharma and I have been selected as a taxi driver from your XYZ company, and I have some questions to ask you, like what are my main job responsibilities, like, uh, what are the rules I have to follow, what are the rules and regulation, and what is the code of conduct which I have to obey so that I know that I am in the line. So this is my main question. And also what are my salaries and other benefits apart from salary, what are my health insurances and what is my medical insurance and what are the other expenses which will be paid to me. So I want this information from my offer letter because it is not clearly clear in this. So, and also the most important thing, what would be the working schedule and hours, like how many hours I have to work and how many breaks I can take in between, like is it a 8 hour shift or a 9 hour shift or a 12 hour shift? Please do let me know about it. And also what is the vacation time in it, like if I want some break, what would be the vacation time, or if I wanted to go somewhere out for 2 to 3 weeks because my home is so far away from here, so do, do I have this vacation time or not? I really wanted to know about this also. I would be very grateful if you answer my all questions. This will help me to accept this offer letter. So thank you so much, and, uh, I'm waiting for your, um, response. Thank you. So इसे मैंने 115 सेकेंड्स तक बोला है, आप लोग थोड़ा ज़्यादा बोल देना। ओके, इसे मैं नेक्स्ट कर रही हूँ। अब देखो एक और क्वेश्चन है आपका कि you have received a offer letter to work as a sales associate at a local retail store. Okay, ask question to find out more details about the job opportunity. तो इसमें भी हम बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> Let's start. Hi, uh, first of all, thank you so much for selecting me as a sales associate in Squad Stack company. I'm so much happy that now I will be working as a in a local retail store as a s- uh, as a sales associate. But I have some questions I need to clarify it before signing my offer letter. So, what would be my main job responsibility? Like, what are the conducts I have to follow? What are the m- main pitches I have to follow? What would be my main responsibility? That how I have to attract the clients? What would be the opening line? I just want the clarification on this so that I can quickly start my work without any obstructions and without any mistakes, because I'm so much wanted this job and I would like to perform my best in this job. Apart from my re- jo- jobs and responsibilities, I would like to know my salaries and benefit, like what would be my salary and other benefits like health insurance or Uh, other promotional benefits and all. I really wanted to know about it. Any overtime expenses if I get, so this you can tell me, or any commissions. So please do let me know about it. And also, what would be the working hours and potential overtime, because I am open to overtime. So if I'm getting a good pay, so yes, of course I will do my best to do the overtime as well. And work hours, what would be the work hou- hours? Is it a 7 hour shift, 8 hour shift, 9 hour shift? Or how much breaks will I will be getting? So please let me know about it. And also, what is the training and support for this role? Like what are the trainings I will be getting from you, and what is what is the support, like if I need, if I if I am uh, stuck somewhere in, at any point of time, I don't know the meaning of that. So if do you do, do I have any support like from an one of my any team leader or something like that? So I need a clarification on this as well. And also for the opportunities for my career growth, because I am a keen professional and I really want to excel my career in sales and marketing field. So I am really interested to know my career growth within this company, that what would be if I'm doing this job, where I will be in 5 years. So I really want to know all about this. So it is very appreciated if you tell me all about this. So thank you. So guys, इसे राइट करके इसे कर दो submit. It has been received, ये डन हो चुका है। इन रिव्यू है, एक मिनट में ये रिव्यू हो जाएगा। I will be getting know कि मैं यहाँ पर सिलेक्ट हुई हूँ या नहीं। तो हम इसमें पहले एक मिनट वेट कर लेते हैं। I just let you know. Okay so guys, हम यहाँ पर पास हो चुके हैं। आप ही के सामने आप देख सकते हैं प्रिपेयरिंग योर नेक्स्ट स्टेप, मतलब ये, मेरा नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। So yes, it is pass, congratulation, only 11% of applicant qualify the step you are on them, यानी कि 11% लोग ही क्वालिफाई कर पाते हैं गाइस, आप भी हो सकते हो। सो प्लीज़ जो मैंने ट्रिक्स बताई है ना, जैसे मैंने आपको आंसर्स बताए हैं कैसे आपको बोलना है, कैसे पिच रखना है, you just have to follow it, that's it. Okay, अब यहाँ पे देखो मोबाइल ऐप ट्रेनिंग है, इसको हम ओपन करते हैं। अब इसमें क्या है देख लेते हैं, इसमें भी लास्ट स्टेप है हमारा। Let's see what are the questions here. So hello there, please watch the video and learn to use the Squad Stack mobile app. Okay, so ये एक वीडियो है गाइस, प्लीज़ आप इसे चेक कर लेना कि कैसे आप यहाँ पर पैसे कमाए। देखिए ये पूरी एक यूट्यूब वीडियो है, आपको प्रॉपरली बता देगी कि इनकी एप्लीकेशन कैसे यूज़ करनी है।
We will see how to perform a task on the new Squad Stack
देखिए ये देखिए guys.
The home screen will be displayed where we will share a summary of your earnings, calls, and some other details. To view all the tasks which were earlier called as go to the task.
Okay so guys, आप ये वीडियो देख लेना, छोटी सी वीडियो है, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। लेट्स सी कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं वो मैं दिखा देती हूँ आपको। How to reschedule a call, ये भी आपको देखना है कि रिस्केड्यूल कैसे करना है, ये सब देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं नहीं देख रही हूँ and I don't think so कि मैं इसमें पास हो पाऊंगी, बट I will try कि मैं जल्दी से इसमें पास हो जाऊँ। ओके, तो इसमें इसको मैं नेक्स्ट कर देती हूँ। I have watch the video and task और इसको सबमिट करती हूँ।
अच्छा ओके, तो इसमें मुझे कोई टेस्ट नहीं देना है। ओके, ये इन रिव्यू आ रहा है, मुझे लगा कि यहाँ पर टेस्ट होगा। ओके, तो इसमें तो मैं पास हो ही जाऊँगी। सो येस गाइस, मैं पास हो चुकी हूँ, सब में हम पास हो गए हैं, देख सकते हो। Congratulations, you are all set. तो मैंने ये यश के नेम से अकाउंट बनाया था, यहाँ पे आप देख सकते हो। इसको मैं अलाउ कर देती हूँ। देखिए ऑन अ कॉल टाइम ये सिल्वर ये सब कुछ आपको वीकली गोल्स दिए गए हैं कि अगर आप वीक में पंद्रह घंटे कर लेते हैं तो ब्रॉन्ज मिलेगा, अगर आप पंद्रह से बीस घंटे के बीच में करते हैं तो आपको सिल्वर मिलेगा, और अगर आप बीस से पच्चीस घंटे देते हैं तो आपको यहाँ पर कितने पैसे मिलेंगे, that is, तो यहाँ पर आपको गोल्ड मिलेगा, ठीक है। मतलब एक तरीके से आपको यहाँ पर बोनसेस मिलते हैं, ठीक है, उस हिसाब से है ये। अब यहाँ पे टास्क देख लीजिए, यहाँ पर टास्क आपके पास रिफ्रेश होते रहेंगे। अभी देखिए thank you for your interest, we don't have any new opportunity, तो ये अभी थोड़ी देर के लिए आ रहा है। इवन आपके आपने जो ईमेल पुट किया था, आपके पास जैसे ही टास्क आएगा आपको यहाँ पे इन्फॉर्म कर देंगे। With in one business day आपके पास ये सब कुछ आना स्टार्ट हो जाएगा, ओपनिंग्स वगैरह, ठीक है। अर्निंग आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी अर्निंग हो रही है। यहाँ पे आप अपना ऐड पे आउट मेथड, यहाँ पे आप अपना पेटीएम यूपीआई वगैरह लिंक कर सकते हो। जैसे जिसके पास बैंक अकाउंट नहीं है, डायरेक्टली पेटीएम यूपीआई कर दो, 10th पास वाला भी कर सकता है, no worries for that. So guys, मैंने हर एक चीज़ इसमें आपको बता दी है कैसे आपको करना है, ठीक है। यहाँ पर आपके पास एक दिन के अंदर देखिए टास्क आ जाएंगे, उसके लिए आप फिक्र मत करना, आपके पास आ जाएंगे। Okay.
So hi guys, I hope I was able to answer your each question. अगर कोई भी डाउट रहते हैं इस पर्टिकुलर अपडेट में या फिर मेरा जो सेशन Amazon जॉब में आपको एंट्री कराने का है, अगर उससे रिलेटेड कोई सेशन आपके कोई डाउट्स रहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, I will help you out. And even मैंने अभी देखा हमारी लास्ट वीडियो से किसी का Amazon में सिलेक्शन भी हुआ था। येस गाइज, ऐसा होता है, बहुत ही ईजी है यहाँ पर सिलेक्शन होना, तो इसलिए बोल रही हूँ उस सेशन को ज़रूर लेना ताकि आपको पूरा रोड मैप समझ आए कि हाँ हम यहाँ गलती कर रहे थे तो अब हम इसे ठीक करके अप्लाई कर रहे हैं और हम यहाँ पर इंटरव्यू देंगे और पास होंगे। सो गाइज, I hope आपको आज की अपडेट बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe कर दीजिए। आपका एक शेयर एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है ऐसे ही अपडेट्स आपके लिए लाने में। So guys, thank you so much for watching our video and आप सभी लोग अपना ध्यान रखें।